डोसा में सनक हाथसा दो लोगों की मोत आठ लोग घायल जब की आठ लोग घायल हो गए हैं घटना पालाड़ी गाउं के पास हुई है एक घायल यात्री के अनुसार बस बंदी कुरिया से मेहदी इबाला जी जाते समय रास्ते में खड़ी थी इस दोरान पीछे से आजात वहन ने टककर मार दी दोसा जिला अस्पताल में डॉक्टर सुधबरकास सर्मा ने कहा कि बस में सावार लगबक एक दरजन लोग घायल हो गए हैं घायलों को शिकरिया अस्पताल में भरती करवाया गया जहां से हालत गंबिर होने के कारम दोसा जिला अस्पताल में रेफर करवा दिया गया है वहीं उन्होंने मम्ता संकरवा राजस शर्मा की मौत होने की पुष्टी की है उन्होंने बताया कि गंबी रूप से घायल हुए आठ यातरियों को जैपूर रेफर करवा दिया गया है मिर्त के सव को दोसा जिला अस्पताल की मर्चमारी में रखवाया गया है